जहेंग दोस्तों सुआगे दैब सभी का अच्की विडियो में और जिसे की आम सभी जानते के पाच दिन का ग्लो चैलेंज में आप सभी को दिया हुआ है अपने आपको भी दिया हुआ है तो आज है उस ग्लो चैलेंज का चौथा दिन और आज जो मैं आपको फेशियल या फेस्वेक बताने वाली हूँ वो आपकी स्किन पर एक ग्लास जिसे चमक लेगा आता है मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि जो एक ग्लास स्किन वाला जो सेनेरियो आजकल चल रहा है वैसा कुछ न अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से निकरे हुए नजर आए तो बाहर से आप क्या अपलाई कर सकते हैं अंदूरी तो आपको पता ही अच्छी डाइट लेनी एक्सिसाइस करनी बहुत सारा पानी पीना है बहुत सारी स्माइल करनी है उससे ही आप इंटरनली हेल्दी रह स सकते हैं और अफकोर्स अगर आउटर कुछ इस चल रहा है तो उनके लिए फेसपेक हाजिर है आप सभी के लिए तो आज चोता दिन है और आज जो हमें इंग्रीडिंट चाहिए वह भी आसानी से आपको अवेलेबल है इवन आपके घर पे इस वक्त मौजूद हो सकते हैं म इसमें गलती कर रहे हैं आप इसको ध्यान से सुनिए उसके बाद अपलाई किजेगा सबसे पहले आपको मुठी वर राइस वोटर चाहिए अगर आपको दो दिन भी या तीन दिन भी सुनूद को चलाना ना मोड़ देना ना पर वो मुठी वर चावल आपने लिए कोशिश करिए जो कच्छा चावल होता है वो आपने ठीक है ना उसको आप रात बार बिगो दीजिए और सुबा उस पानी को आपको आड़ करना धियान दीजेगा आप चावल बिगो हैं तो पहला पानी निकाल दीजिए को जो भी इंप्योरिटी होंगी वो निकल जाएंगी उसके भी खाने लाइक ही होते है उनको फेकना नहीं है राइट अब जो राइस वाटर आपको मिला है वो तीन दिन तक आपका आसानी से चल जाएगा राइस फेस पहक आप तीन दिन लगतार लगाने वाले कोई हाम नहीं होता है क्योंगे हम प्रॉड़क को क्यों करें हैं ना किस कीजेगा green वाला apply मत कीजे और जो third ingredient है आपका वो है glycerin that's it इतना ही करना है आपको अगर आपकी skin बहुत जादा oily है बहुत जादा acne proner आपको लगता है glycerin आपको suit नहीं करती तो उसकी जगा आप गुलाब जल भी ले सकते हैं अब इसका तरीका सुल लिजे कैसे आपको बना एक चमच rice water लेना है वो चमच जिससे हम दाल चावल खाते है clear एक चमच rice water लेना है उसके बाद एक चमच aloe vera gel लेना है और अगर आपकी skin dry है तो एक चमच glycerin अगर आपकी skin oily है तो एक चमच गुलाब जल clear अच्छे से उसे mix up करें पूरे face पर और neck पर आपको apply करना है और अगर हातों पर आपको लगता है कि tanning बहुत ज़्यादा है हातों पर भी apply कर सकते है it's useful for hands, foot, everything okay अच्छे से apply करेंगे 15-20 minutes लगाके छोड़ देंगे उसके बाद normal पानी से मूँ दो लेंगे सर दिया है तो गुन-गुने पानी से मूँ दो लीजिए उसके बाद कोई भी अ तो आप उससे आदे घंटे पहले भी इसको apply कर सकते है आदे घंटे पहले इसलिए कह रही हूँ तो इसके बाद आपको जो भी base वगेरा ये makeup वगेरा करना होगा तो वो उससे थोड़ा सा gap रखना जरूरी होता तुरंट से makeup करने ना लग जाईगा ठीक है इतना आप कर सकत हैं यह था हमारे चोथे दिन का फेशल और यह आपके जो चहरे पर बहुत ही bright सी बहुत ही healthy चमक लेके आता है और यह चमक वो नहीं होती जो आप प्राइमर से या फिर प्रॉम क्रीम जो आजकल चल रही है उनसे आरे नहीं यह वो चमक होगी जो आपकी skin निखर के सामने से दिखाई देगे कि यह आज तो भाई कोई specially special करा के आया आप बट आपको जानते हैं कि आपको ने कौन सा फेशल लिया है तो यह था हमारे चौते दिन का चैलेंज उम्मीद करती हूँ कि अच्छा समझ में आ गया हो आगा आपको अगर चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए कि मुझे मालूम है फिर आप भूल जाएंगे या फिर आप वीडियो को जल्दी जल्दी skip कर देंगे यह ऐसी मददार health और skin related videos आपको इसी चैनल में मिलती है ओके तो यह पूरा जो हमारा था चौते दिन का फेस्पेक है अब जो लास्ट वीडियो आएगी वो आएगी कल मैं कोशिश कर रही हूँ कि बिना skip किये यह वीडियो में पोस्ट करती रहूं वोफफुली मैं कल भी कर पाऊं तो पांचवे दिन का चैनल बिल्कुल भी मत बूलीगा क्यों बहुत जादा important होने वाला है और सबीसे नेक्स वीडियो में तब तक लिए अपना ख्याल रखिए स्वास्त रहिए वैस्त रहिए मस्त रहिए जबरदस्त रहिए यहल्दी पी होले स्टेक जैहिंग